है, जिस जो प्राइस ब्रैकेट मैं आपको बता रहा हूँ 5500 टू 6500, अगर इसके बीच में इसकी रिटेल होती है तो I think hands down one of the best budgeted device right now in the market. हाँ जी भाई, मेरे हाथ में है बहुत क्रेजी डिवाइस, बहुत क्रेजी डिवाइस। ये मेरे पास Oxva Pakistan से आई है। ये है Oxva की latest Oxva Xlim SE2। बिल्कुल ऐसा ही है भाई, पहले Xlim V2 थी, फिर इसके बाद Xlim Pro, फिर इसके बाद Xlim XQ Pro और फिर इसके बाद now Xlim SE2, जो कि इनका वॉइस एडिशन है, स्पेशल एडिशन है। खैर, ये मेरे पास आई है जी Oxva Pakistan की तरफ से। जब मैं ये रिव्यू शूट कर रहा हूँ, जब तक ये पाकिस्तान के अंदर ऑफिशियली अराइव नहीं हुई है रिटेल के ऊपर, लेकिन जहाँ तक मेरी नॉलेज है इसकी retail round about 5500 to 6500 के बीच में होगी, which is I think a very good price for this device. अभी रिव्यू करेंगे तो आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा। खैर, पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, फिर इसके बाद इसका ब्रॉडकास्टिंग फीचर देखते हैं और फिर इसके बाद मिलते हैं टॉप पे। अच्छा जी, here is the packaging, Oxva Xlim SE2 voice edition, ठीक है, टू पॉइंट ज़ीरो एम एल लिखा हुआ है ब्लैक। इधर जो है वो कुछ इसके फीचर्स दिए हुए हैं। वॉइस टैग है, थाउजेंड एम एच की बैटरी है, टॉप फिल मैकेनिज्म है विच आई रियली लव, और जी लैनयार्ड है जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, ना मैं यूज़ करता हूँ, बच्चे यूज़ करते हैं लैनयार्ड यार। और जी यहाँ लिखा हुआ है पैकेज कंटेंट, इसके अंदर एक Oxva Xlim 2 की डिवाइस है, एक टॉप फिल कार्टेज है पॉइंट सिक्स की, एक पॉइंट एट की कार्टेज है, एक टाइप सी केबल है, ये लैनयार्ड है और यूज़र मैनुअल है। इसी तरीके से यहाँ भी point four, point six, point eight, point one two, ये चारों कॉइल्स ये सपोर्ट करते हैं, लेकिन डब्बे के अंदर पॉइंट सिक्स और पॉइंट एट मौजूद है, ठीक है। अगर इसको मैं अनबॉक्सिंग करूं तो इसके अंदर से डिवाइस तो मैंने निकाली हुई है, बट ये इसका कुछ कंटेंट है। ये इसकी आ गई टाइप सी केबल, ये इसका एक्स्ट्रा पॉड आ गया which is point eight, twelve to sixteen watts, lanyard और जी यूज़र मैनुअल। सिंपल सी अनबॉक्सिंग है। अच्छा, जल्दी से हम इसके वॉइस कंट्रोल कमांड्स समझ लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, ये इसका बैटरी इंडिकेटर है, ठीक है, ये बैटरी बताता है और ये आपका वाटेज कंट्रोल है, ठीक है। Let's hit it first time,
Percent battery left.
ठीक है, ये वाटेज कंट्रोल है आपका।
22 watts. 25 watts.
25 watts के बाद ये राउंड रॉबिन हो जाएगी। उसकी वजह ये है कि मतलब राउंड रॉबिन का मतलब है कि वापस चली जाएगी। ये जो है वो 0.6 ओम्स की कॉइल लगी हुई है और इसके ऊपर जो है वो 20 से 25 वाट्स तक ही चल सकती है। तो very good work done by Oxva।
0.6 25 watts.
जब आप पॉड लगाएंगे जब भी ये बताएगी।
0.6 ohm.
25 watts.
खैर very good work with Oxva by Oxva ठीक है। उन्होंने क्या किया कि 25 वाट्स तक ये कॉइल जा सकती है, तो वाट्स को उसके ऊपर आप नहीं लेके जा सकते ताकि आपकी कॉइल बर्न ना हो जाए। तो
0.6 ohm. 25 watts.
जब आप इस बटन को दोबारा दबाएंगे
16 watts.
वो दोबारा 16 वाट्स पे चली जाएगी, जो कि इस कॉइल की मिनिमम वाटेज है। इसी तरीके से 0.8 जब लगाएंगे तो वो गालिबन शायद 18 या 20 तक जाती है और फिर इसके बाद दोबारा 12 वाट्स पे दोबारा आ जाती है। खैर इस वॉइस को अगर आप बंद करना चाहें, आपके घर में आप शादीशुदा हों, मसले मसाइल हों, इस वॉइस को आप बंद करना चाहें तो आप इस बटन को दबा के रखें,
Voice off.
Voice off, ठीक है। अब ये कुछ भी नहीं बोलेगी, मैं चाहे ये कर लूँ, कुछ भी नहीं बोल रही है बेचारी, ठीक है।
Voice on.
Voice on हो गई, ठीक है। अच्छा, ये वाला बटन जो है वो ये इसका डबल फीचर है। एक तो वाटेज कंट्रोल मैंने आपको बताया, दूसरा ये कि आप चाहते हैं कि एक जगह पे वाट्स लॉक हो जाए और ये वाला button as a fire button काम करे, ठीक है। तो लेट सपोज
18 watts. 20 watts.
मैं इसको 20 वाट पर सेट करता हूँ और इसका फायर बटन अनलॉक करता हूँ, ठीक है। मैंने ये दोनों बटन इसके दबा के रखने,
Fire button unlocked.
ठीक है। फायर बटन अनलॉक हो गया, फायर कर रहा है, ठीक है। ये अब ऑटो ड्रॉ भी हो गया और फायर बटन भी हो गया, ठीक है, दोनों चीज़ें हो गई। अब मैं चाहूँ कि यार इसका फायर बटन दोबारा मैं लॉक कर दूँ,
Fire button locked.
ठीक है। अब ये फायर नहीं करेगा, ये यहाँ से वोल्टेज चेंज करेगा।
22 watts.
बहरहाल Oxva very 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 well done, ठीक है। जिस तरीके से ऑक्सवा ने दो चीज़ें, एक तो ये कि डिवाइस के अंदर वॉइस कंट्रोल के हिसाब से उन्होंने इन्फॉर्मेशन पूरी दी है, जो आपकी डिवाइस में जो भी इन्फॉर्मेशन आपको नीडेड है, जैसे बैटरी, वोल्टेज कंट्रोल, हर चीज़। एक तो उन्होंने इन्फॉर्मेशन पूरी दी, दूसरा ये कि उन्होंने डिवाइस का कंप्लीट कंट्रोल वॉइस कंट्रोल के हाथ में, मतलब वॉइस कंट्रोल के ज़रिए दिया है। स्क्रीन नहीं है लेकिन वॉइस कंट्रोल इतना इन, इतना मतलब कंप्लीट है उनका कि आपकी डिवाइस के अंदर आपको वाट्स चेंज करने हैं तब भी कर देगा। Everything is possible with voice control. Hands down Oxva, brilliant work, brilliant work by Oxva. अच्छा जी, आ, सबसे पहले करते हैं इसके डिज़ाइन की बात। डिज़ाइन के अंदर दोनों तरफ इसके एक टेक्सचर्ड फील है, विच इज़ आई थिंक मुझे बहुत खूबसूरत लगता है। ब्लैक जो है वो बहुत ज़्यादा डीप ब्लैक है, साइड में sort of piano black type इनकी फिनिश है। Overall looks brilliant, looks absolutely brilliant. उसकी दो वजूहात हैं, एक इसके अंदर स्क्रीन नहीं है, जो मेरी प्रेफरेंस की मैं बात कर रहा हूँ, यह सब्जेक्टिव हो सकती है, जो कि इसके अंदर प्रेफरेंस नहीं है, स्क्रीन नहीं है, तो ये बिल्कुल सिंपल और स्लीक लगती है। और दूसरा, ऑक्सवा ने इसके अंदर बहुत मिनिमल ब्रांडिंग की है। एक सिर्फ ऑक्सवा का लोगो है फ्रंट के ऊपर, जो कि आप यूं समझ लें कि जो है वो इंग्रेव्ड हुआ है ब्लैक से, तो वो इतना नज़र नहीं आता। तो बहुत सिंपल स्लीक डिज़ाइन है। साइड के अंदर सिर्फ एक्सलिम एस ई टू की हल्की सी ब्रांडिंग है और दोनों साइड, सॉरी एक साइड पे दो बटन्स हैं और एक साइड पे एयर फ्लो है। तो overall design wise I think very good.
लाइट वेट है, हाथ में फील बहुत अच्छा है। एक्सलिम जो प्रो थी उसका भी फील कुछ इसी तरह का था, लेकिन उसके अंदर स्क्रीन थी, इसके अंदर स्क्रीन नहीं है। लेकिन बिलीव मी स्क्रीन के अंदर जो भी फीचर्स हैं वो सब वॉइस कंट्रोल पूरा करती है। तो I think screen ना होना इस डिवाइस के अंदर is not a con for me, ठीक है। और वॉइस एडिशन होना is a big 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 pro, क्योंकि मार्केट के अंदर एज फॉर my knowledge इस वक्त तक कोई भी पॉड ऐसा अवेलेबल नहीं है जो वॉइस एडिशन के साथ आता हो। तो हैंड्स डाउन Oxva ने इसके अंदर बहुत अच्छा काम किया है इसकी डिज़ाइन के ऊपर। अच्छा, सेकंड नंबर पे हम आते हैं एयर फ्लो के ऊपर। एयर फ्लो अगर फुल ओपन हो तो it's sort of DL air flow. मैं आरडीएल इसलिए नहीं बोलूँगा क्योंकि इसके अंदर रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा कम है मेरे हिसाब से। ये मैंने पॉइंट सिक्स का पॉड लगाया हुआ है, <coughs> पॉइंट सिक्स का पॉड लगाया हुआ है, उसके अंदर मैंने पच्चीस एम जी डाला हुआ है स्क्वीज का ग्रीन एप्पल वाटरमेलन। तो हिट बहुत ज़्यादा है, मैं इतना लंबा पफ नहीं खींच सकता, लेकिन फुल्ली ओपन मैंने पॉइंट फोर का पॉड इसके अंदर लगाया था। आउटस्टैंडिंग एयर फ्लो, आप डीएल आराम से कर सकते हैं। अच्छा, अगर मैं इसको फुल क्लोज कर दूं, ठीक है, तो ये परफेक्ट माउथ टू लंग हो जाता है, बिल्कुल परफेक्ट। जैसे अभी पॉइंट सिक्स है, <coughs> यहाँ हिट बहुत दमदार हिट है, मतलब mouth to lung, pure mouth to lung, मतलब ये वाला नहीं कि average mouth to lung, pure mouth to lung मेरे हिसाब से बहुत टाइट ड्रॉ हो जाता है, बहुत अच्छा ड्रॉ हो जाता है। और अगर मेरी प्रेफरेंस की बात करें तो मैं इसके अंदर जो है वो हाफ वे इसको क्लोज रखता हूँ, ताकि जो है वो पॉइंट सिक्स के ऊपर मुझे इनफ एयर फ्लो भी लगे मिले और उसके हिसाब से मुझे हिट भी पच्चीस एम जी की अच्छी मिले, which is very good. Hit wise, flavour wise मेरे हिसाब से हाफ एयर फ्लो परफेक्ट। अब इसके मैं कॉइल लाइफ की बात करता हूँ भाई। कॉइल लाइफ के ऊपर मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ये वही पॉड है इसका जो Xlim V two, Xlim Pro, Xlim X Q Pro और फिर इसके बाद एक्सलिम एस ई टू। तो मार्केट के अंदर इस पॉड की पोजीशन हर बंदे को पता है, इस पॉड की कैपेबिलिटीज़ का अंदाज़ा है हर बंदे को। मैं एक पोस्ट देख रहा था पीवीसी के ऊपर, नौ हज़ार से दस हज़ार पफ उस बंदे ने सिंगल कॉइल के ऊपर लिए थे। भाई मैं तो इतना आ, मतलब नहीं खींच सकता एक डिवाइस को, क्योंकि मेरे पास मल्टीपल डिवाइसेज हैं रिव्यू के लिए। तो मैं पॉड लाइफ अगर आप बोलेंगे टेस्टिंग, इसके अंदर एक तो ये पफ काउंटर नहीं है तो उस वजह से भी पफ काउंटर नहीं हो सकती। लेकिन अगर मैं मेरी बात करें, जब ये मेरे पास आया मैंने इसके अंदर 25 एम जी का गुआवा डाला था ड्रिप डाउन का, वो मैंने राउंड अबाउट कोई बारह पंद्रह एम एल फूका होगा। और फिर इसके बाद मैंने इसके अंदर स्क्वीज़ का वाइट ग्रे वाटरमेलन डाला और वो मैंने इस वजह से डाला, उसकी दो वजूहत थी। एक तो ये कि मुझे देखना था कि जब फ्लेवर चेंज करो तो अक्सर ऐसा होता है कि फॉइल फ़ौरन कॉयल बंद हो जाता है, ऐसा तो नहीं है, या कॉयल लाइफ डिक्रीज हो जाती है, ऐसा तो नहीं है। तो स्क्वीज़ मैंने राउंड अबाउट कोई आठ नौ एम एल फूंक चुका हूँ मैं, ठीक है। आ, मेरा डेली ड्राइवर है इस वक्त ये। आ, तो मैं जो है वो अपना स्क्वीज़ में मुझे हिट भी पूरा आ रही है, अभी तक मुझे प्रॉपर वाइट ग्रेप आ रहा है, एक्सीलेंट फ्लेवर। और दूसरा आ, मुझे ये देखना था कि फ्लेवर शिफ्टिंग कितनी जल्दी होती है, तो राउंड अबाउट इसको एक टैंक लगा और इसने जो है वो फ्लेवर शिफ्ट कर दिया। अच्छा, साथ साथ ये भी बताता चलूँ भाई कि इसका जो साइड फिल मैकेनिज्म है, I think मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रो है, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रो है, I love it, ठीक है, मुझे पॉड निकालना नहीं पड़ता, एक्सीलेंट। इसके साथ साथ भाई पॉड का जो मैग्नेट है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो मेरा पॉड एक दो मरतबा ये वाला गिरा भी है मेरे हाथ से, लेकिन जो इसका ऊपर का जो कार्ट्रिज है ये अपनी जगह से नहीं हिला। तो I think hands down quality of the pod is amazing, quality of magnets, everything, Oxva amazing work. Flavour के ऊपर मैं आता हूँ, आई मतलब मैंने जिस तरीके से बताया, extremely good flavour, extremely good flavour, ठीक है। चाहे वो मैं गुआवा पी रहा हूँ या मैं फ्लेवर स्विच करके अब मैं ग्रीन एप्पल के ऊपर आया हूँ, ओ सॉरी ग्रीन ग्रेप के ऊपर आया हूँ, अमेजिंग, एक्सट्रीमली गुड फ्लेवर। इसके अलावा जी मैं इसकी बैटरी लाइफ की बात करता हूँ, इसके अंदर हज़ार एम एच की बैटरी है और वो भी विदाउट स्क्रीन। मेरे लिए मतलब मुझे आराम से डेढ़ से पौने दो दिन कहीं नहीं गए। मतलब एक ऐसा इंस्टेंस हुआ था कि मैं सुबह ग्यारह बजे इसको चार्ज करके निकाला मैंने इसको, और वो दिन मेरा पूरा ख़त्म हो गया। रात को तकरीबन कोई एक डेढ़ बजे तक, दो बजे तक मैं इसको फूंकता रहा। फिर इसके बाद अगले दिन मैंने दोबारा स्टार्ट किया, मतलब मैंने चार्ज नहीं किया, दोबारा स्टार्ट किया। शाम को तकरीबन आठ नौ बजे के दरमियान इसकी ट्वेंटी परसेंट बैटरी थी, ठीक है। वो आंटी ने बताया आपकी ट्वेंटी परसेंट बैटरी है। <laughs> तो भाई I think really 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 good work, ठीक है। अच्छा, बैटरी लाइफ इस वजह से भी अच्छी है क्योंकि जब स्क्रीन होती है तो स्क्रीन आपकी हर वक्त ऑन होती है, तो I think battery life वहाँ कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो रही होती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, इसकी बैटरी दो तरीके से भी जो है ना चेक हो सकती है। इन केस यूँ आपको जो है वो चेक करनी हो बार बार, तो ये जो आर जी बी है इसके ज़रिए भी आपकी बैटरी चेक हो सकती है, या R G B light green, blue और रेड जो कि हर पॉड में आप फेमिलियर होंगे, तो उससे भी चेक हो सकती है। ओवरऑल भाई brilliant work, brilliant work by Oxva, ठीक है। जिस जो प्राइस ब्रैकेट मैं आपको बता रहा हूँ fifty five hundred to sixty five hundred, अगर इसके बीच में इसकी रिटेल होती है तो I think hands down one of the best budgeted device right now in the market. I can easily recommend to anyone.
इतना ऑलराउंडर है पॉइंट फोर आता है पॉइंट सिक्स आता है पॉइंट एट आता है। मतलब आप यूँ समझ लें कि हर तरह का पॉड आता है D L R D L आपका M T L air flow भी तीनों को सपोर्ट कर रहा है। मतलब मैं किसी को भी रिकमेंड करूंगा ना, ईजीली उसको डिवाइस ये पसंद आ जाएगी। बहुत ईजी है इसकी रिकमेंडेशन। जो वॉइस कंट्रोल वाला फीचर है, इस एक तो ये कि वो फीचर लेटेस्ट है, मार्केट के अंदर मौजूद नहीं है, और दूसरा ये कि उसके अंदर सारी चीज़ें हैं, आपकी डिवाइस की फुल कंट्रोल भी है आपके पास, जो वाटेज कंट्रोल वगैरह है, और आपकी डिवाइस की सारी इंफॉर्मेशन भी है। राइट नाउ कौन सा पॉइंट का ओम लगा, कौन से ओम का पॉट लगा हुआ है, कितने वाट्स पे चल रहा है, कितने वाट्स पे वो चल सकता है, और प्लस ये कि जो है वो बैटरी लाइफ। तो हर चीज़ ऑक्सवा ने मतलब वॉइस कंट्रोल के अंदर इस तरीके से फिट की है कि आपके पास कंट्रोल भी पूरा है और आपके पास इंफॉर्मेशन भी पूरी है। अगर आप इस डिवाइस के कॉन की बात करते हैं, मुझे यूं तो कोई कॉन नहीं लगा, लेकिन मेरे हिसाब से nothing is perfect in this world. तो एक जो मुझे कॉन लगा वो ये लगा कि मैं जब इसका पॉइंट फोर का पॉइंट इस्तेमाल करूं तो वो तकरीबन round about twenty eight watt, twenty seven watt, thirty watts ये चलता है, ठीक है, जो कि इसकी मैक्सिमम आउटपुट भी है। खैर मुझे उससे कंसर्न नहीं है, लेकिन बात यह है कि पॉइंट फोर दो एम एल का pod is just like an R D A for me, ठीक है। आपको फ्लेवर अपने साथ कैरी करना पड़ेगा पॉइंट फोर अगर आप इसके ऊपर यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है आप तीन एम जी यूज़ कर रहे होंगे पॉइंट फोर के ऊपर, तो उसमें वो दो एम एल का पॉड है, उसके अंदर हाफ एम एल आपने बचाना है ताकि कॉइल यूज़ बर्न ना हो जाए। डेढ़ एम एल आप उसको कंज्यूम कर सकते हैं मेरे हिसाब से, और वो मेरे ख्याल से थोड़ा सा एक लैगिंग है। तो ऑक्सवा इन आई होप कि ऑक्सवा को जिस तरीके से हम फीडबैक दे रहे हैं, तो आई होप कि ऑक्सवा ये वाला फीडबैक भी ले और इसको पॉइंट फोर की जो कैपेसिटी है उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करे। एक और question, S Q Pro versus Xlim S E two, अक्सर लोग ये सवाल करेंगे, मुझे पता है इसलिए पहले जवाब दे रहा हूँ। भाई अगर आपके पास बजट अच्छा है और आपको प्रीमियम फील चाहिए, go for S Q Pro, brilliant device. अगर आपके पास बजट कम है और आपको शशके भी पूरे चाहिए और आपको वेब क्वालिटी भी बहुत अच्छी चाहिए, परफॉर्मेंस भी बहुत चाहिए, go for S E two. Hands down Oxva ने बहुत क्लास का काम किया इसके ऊपर। Thank you so much for this review. इंशाल्लाह मिलते हैं अगले रिव्यू के अंदर।